कतर में इस भारतिय फूड आइटम को मार्केट से बैन कर दिया गया है, लोगों को खाने से मना भी किया गया है कतर मिनिस्ट्री आफ पबलिक हेल्थ ने सभी लोगों को चेतावनी देते हुए बताया है भारतिय फ्रेस और फ्रोजन जींगा यानि इंडियन स्रिम्प का सेवन बिल्कुल भी ना करें इसका सेवन आपको गंभी रूप से बीमार बना सकता है फूड लेबोरेटरी ने इसको खाने के लिए अनफिट बताया है नगर पालिका के साथ मिलकर कतर के अंदर मार्केट से सभी स्रिम्प को हटाया जा रहा है आपको बता दे कुएट के अंदर भी इसको बैन कर दिया है कुएट ने 2017 में इसको बैन कर दिया था लेकिन एक बार फिर से कुएट के अंदर निर्देश जारी किया गया है इंडियन स्रिम्प में माइक्रोबियेटली कॉंटमिनेटेड पाये जाते हैं इसके लिए इसके सेवन पर रोग लगा दिया गया है अगर किसी की तबियत खराब हो जाती है तो वह तुरंत डाक्टर से परामर्स लें